प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आप सभी का RCI school की ऑनलाइन क्लास में। अलवर के BANSUR कस्बे में स्थित RCI school न केवल ज़िले में बल्कि राज्य में भी अपने उत्कृष्ट परिणामों के लिए जाना जाता है। राज्य मेरिट, जिला मेरिट देने वाला यह RCI विद्यालय अब ऑनलाइन शिक्षा में भी अपनी एक पहचान बनाने में सबसे आगे है। प्यारे विद्यार्थियों, आप भी RCI school में एडमिशन लेना चाहते हैं तो ऑनलाइन एडमिशन के लिए एक प्रोसेस हमने स्टार्ट कर रखा है SCHOOL में। आप जो नीचे नंबर दे रखे हैं, इन नंबरों पे संपर्क कर सकते हैं। नंबर है नाइन, जो मैंने टिक किया है, nine double zero one four double five double eight one. इस पर आप कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं या व्हाट्सअप कर सकते हैं और एडमिशन ले सकते हैं। प्यारे विद्यार्थियों, ऑनलाइन क्लासेस में आज हम पढ़ने वाले हैं फिजिक्स। फिजिक्स में आज का जो टॉपिक है हमारा बहुत ही इंटरेस्टिंग और कौतूहलपूर्ण जो टॉपिक है वो हम पढ़ने वाले हैं। टॉपिक है हमारा आज का अपवहन, अपवाह चाल, जिसको हम बोलते हैं Drift वेलोसिटी। अपवहन चाल, अपवाह चाल, Drift वेलोसिटी, ये इसके नाम है। प्यारे विद्यार्थियों, अपवाह चाल जो है उसको समझने से पहले हम कुछ महत्वपूर्ण जो टॉपिक है उन पर डिस्कस करेंगे। तो पहला हमारा टॉपिक है यादृच्छिक गति। यादृच्छिक गति किसकी? इलेक्ट्रॉनों की यादृच्छिक गति। इलेक्ट्रॉनों की यादृच्छिक गति का हम अध्ययन करेंगे। प्यारे विद्यार्थियों, ठोस जो चालक हैं आप सभी जानते हैं उनमें मुक्त इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं और वो मुक्त इलेक्ट्रॉन जो हैं वो चालक के अंदर उपस्थित हैं, फिर भी चालक में धारा प्रवाहित नहीं होती। तो क्या आपने सोचा है कि ऐसा क्या कारण है जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन धातु में होते हुए भी धातु जो है वो विद्युत धारा का चालन नहीं करती है? आइए इसी जो आपका जो महत्वपूर्ण जो टॉपिक है जिसमें हम ये पता लगाएंगे कि ऐसा क्या कारण है जिससे धातु में इलेक्ट्रॉन होते हुए भी धातु धारा का प्रवाह नहीं करती है। तो प्यारे विद्यार्थियों, इलेक्ट्रॉनों की यादृच्छिक गति यानी कि जब धातु किसी भी बैटरी या विभवांतर या विद्युत क्षेत्र से जुड़ा हुआ नहीं होता है, उस टाइम जो इलेक्ट्रॉन उसमें उपस्थित हैं वो इलेक्ट्रॉन एक गति करते हैं और वो गति का नाम है यादृच्छिक गति, जिसकी वजह से विद्युत धारा का चालन नहीं होता है चालक धातुओं में जब तक हम बैटरी नहीं लगाते हैं। यादृच्छिक गति को समझते हैं, क्या है यादृच्छिक गति? तो किसी चालक में मुक्त इलेक्ट्रॉन कक्ष ताप पर, कक्ष ताप का मतलब रूम टेम्परेचर, जो हमारे कमरे का ताप है उसकी बात हो रही है, पर इधर उधर यादृच्छिक या अनियमित गति करते हैं। यानी कि जितने भी इलेक्ट्रॉन हैं वो जब बैटरी से नहीं जोड़ते हैं तो यादृच्छिक गति करते रहते हैं। क्या होती है यादृच्छिक गति, इसको समझते हैं चित्र से। ये आपका कोई भी एक धातु है, धातु का चित्र है जिसमें इलेक्ट्रॉनों की यादृच्छिक गति को दिखाया है। देखो प्यारे विद्यार्थियों, इलेक्ट्रॉन की यादृच्छिक गति यहाँ पे मान लीजिए हम एक इलेक्ट्रॉन लेते हैं, ये इलेक्ट्रॉन इस धातु में यहाँ पर है, यहाँ से ये इलेक्ट्रॉन इस तरह से जिगजैग मोशन कर रहा है, यानी कि इस तरह से यादृच्छिक गति कर रहा है। यादृच्छिक गति यानी कि जिगजैग, यानी कि जिसकी कोई निश्चित दिशा नहीं है। लेकिन यहाँ पर जो इसका औसत वेग है इलेक्ट्रॉन का वो कितना रहता है, जीरो। इलेक्ट्रॉन का औसत वेग जीरो है, एल लंबाई के चालक है, तो जब औसत वेग जीरो है तो इसका मतलब ऐसा प्रतीत होता है कि इलेक्ट्रॉन जो है वो चालक धातु को नहीं छोड़ रहा है, और जब तक इलेक्ट्रॉन चालक धातु में अपना स्थान नहीं छोड़ेगा, यानी कि इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह नहीं होगा, तब तक धारा प्रवाहित नहीं होगी। यहाँ पर औसत वेग जीरो क्यों है बेटा? देखो कि मान लीजिए अगर कोई कोई भी इलेक्ट्रॉन है वो यहाँ पर we one वेग से इधर आया, we we one वेग से इधर आया, उतना ही we to वेग से या उतने ही वेग से इधर आ गया, तो औसत वेग क्या होता है, V one minus V one. तो V one minus V one करेंगे तो कितना आ जाता है, जीरो। इसका मतलब ये इतने सारे मोशन हैं, इन सभी का औसत वेग जीरो है। औसत वेग जीरो है, इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ विस्थापन जीरो है। क्लियर है, हमने ग्यारहवीं में पढ़ा है कि वो वेग कब जीरो होगा, जब विस्थापन जीरो होगा। इसका मतलब विस्थापन जीरो है तो इसका मतलब इलेक्ट्रॉन जो है वो धातु को छोड़ नहीं रहा है। वास्तविकता में तो मोशन कर रहा है इलेक्ट्रॉन, यादृच्छिक गति कर रहा है, लेकिन औसत वेग क्या है, जीरो। इसीलिए ये जो इसी पर, इसी, इसी को हम कह सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन जो है वो यादृच्छिक गति के कारण इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह चालक में नहीं हो रहा। कब तक नहीं हो रहा? जब तक हम बैटरी विभवांतर या विद्युत क्षेत्र नहीं लगाते हैं। प्यारे विद्यार्थियों, आगे इस अपवाह चाल को समझते हैं। अपवाह चाल या Drift वेलोसिटी, इसकी परिभाषा को देखते हैं और फिर इसको समझते हैं कि कैसे ये धातु में धारा का प्रवाह होता है। परिभाषा देखते हैं। जब धात्विक चालक में बाह्य विद्युत क्षेत्र लगाया जाता है तो सभी स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन जो पहले आदर्श गति कर रहे थे वे अब विद्युत क्षेत्र की, विद्युत क्षेत्र यहाँ पर अप्लाई कर दिया हमने, और जब विद्युत क्षेत्र अप्लाई कर देते हैं तो आपको पता होगा कि विद्युत क्षेत्र की वजह से क्या होगा, उनको समझते हैं बेटा। तो विद्युत क्षेत्र अप्लाई कर देते हैं या विद्युत क्षेत्र लगा देते हैं तो उससे जो आपके पास इलेक्ट्रॉन हैं विपरीत दिशा में गति करने लगते हैं। इसे अपवाह वेग या अपवाह कहते हैं। जिस चाल से इलेक्ट्रॉन गति करते हैं उस चाल को अपवाह चाल कहते हैं। हम चालक में जो अपवाह चाल है उसको किससे दर्शाते हैं? वी डी से। V for velocity, D for drift. किससे दर्शाएंगे बेटा? वी डी से। इसका मतलब क्लियर हो गया कि जब किसी भी धातु के दोनों सिरों से कोई बैटरी जोड़ दी जाती है, या हम कह सकते हैं विभवांतर लगा दिया जाता है, या हम कह सकते हैं विद्युत क्षेत्र लगा दिया जाता है, तो क्या होगा? इलेक्ट्रॉन कैसी गति करने लग जाते हैं? अपवाह चाल से गति करने लग जाते हैं। यानी कि जो आदर्श गति थी वो एक निश्चित दिशा में गति करने लग जाते हैं। निश्चित दिशा में गति करते हैं तो उससे क्या होता है? देखो एक चित्र से इस बात को समझते हैं। ये आपके पास वही धातु है जो हमने ली थी जिसमें इलेक्ट्रॉन यादर्श गति कर रहे थे। इसमें क्या कर रहे हैं हम कि ये आपकी जो एल लंबाई की चालक धातु है, इसको किस, इसके एक सिरे को तो हमने बैटरी के धन टर्मिनल से जोड़ दिया, ये धन टर्मिनल और ये ऋण टर्मिनल। तो हम जानते हैं कि धारा का प्रवाह कहाँ होगा? धारा का प्रवाह धनात्मक से ऋणात्मक की ओर होता है, तो धारा की दिशा तो ये आ जाएगी, ठीक है। और इलेक्ट्रॉन, ये जो सारे इलेक्ट्रॉन हैं, ये फ्री इलेक्ट्रॉन हैं, ये सभी, ये फ्री इलेक्ट्रॉन जो हैं, मुक्त इलेक्ट्रॉन जो हैं, वो किधर गति कर रहे हैं? बैटरी के धन टर्मिनल की ओर। विद्युत क्षेत्र हमने लगाया है, विद्युत क्षेत्र की दिशा क्या आएगी? पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर, यानी कि धन टर्मिनल से ऋण टर्मिनल की ओर। चालक की लंबाई कितनी है? चालक की लंबाई माना हमने कितनी ले ली? एल। यानी कि प्यारे विद्यार्थियों, एक बात क्लियर हो गई कि जब चालक धातु किसी बैटरी से नहीं जुड़ी होती है तो हम उसको आसानी से उठा लेते हैं, यानी कि उसमें कोई धारा प्रवाहित नहीं होती। जबकि इलेक्ट्रॉन तो थे उसमें। इसका कारण हमने जान लिया कि इलेक्ट्रॉन जब धातु किसी भी बैटरी से नहीं जुड़ी होती है तो इसका मतलब इलेक्ट्रॉन यादर्श गति करते रहते हैं और उनका औसत वेग जीरो रहता है, जिसके कारण धारा का प्रवाह नहीं होता है। आगे देखते हैं, इसको आगे सोल्व करते हैं। नेक्स्ट देखिए बेटा, अब हम इस यादर्श जो आपके पास अपवाह वेग आया है, इस अपवाह वेग का सूत्र कैलकुलेट करेंगे। अपवाह वेग का सूत्र कैलकुलेट करते हैं तो देखिए ये आपके पास इसका मैथमेटिकल सूत्र आ गया है। मैथमेटिकल सूत्र लेके आते हैं। चालक जो है, चालक के अंदर धनात्मक सिरे से ऋणात्मक सिरे को विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है और हम जानते हैं कि इसका फॉर्मूला आता है E बराबर वी बाई एल। देखिए प्यारे विद्यार्थियों, ये एक संबंध है ई, वी और एल में। अगर आप इसको देखना चाहें तो हम इसको समझा सकते हैं। देखिए आप जानते हैं कि आपके पास V का जो फॉर्मूला है वो होता है V is equal to W upon Q zero, यानी कि कार्य बटा आवेश।
और कार्य को हम क्या लिखते हैं बेटा? कार्य को हम जानते हैं W बराबर होता है बल गुणा विस्थापन या बल गुणा लंबाई, यानी कार्य बराबर F इंटू एल। और जब ये मान यहाँ रखते हैं तो क्या आ जाता है हमारे पास? W का मान यहाँ रखेंगे तो तो V बराबर आपके पास आ जाता है F into L upon Q naught. और F अपॉन क्यू नॉट को क्या बोलते हैं बेटा? F अपॉन क्यू नॉट को बोलते हैं E। तो V बराबर आपके पास आ गया E into L. Clear? तो E is equal to क्या आ जाएगा? E is equal to आपके पास आ जाएगा V by L। तो इस प्रकार से E का जो मान है वो आता है V by L, यानी कि हमने विद्युत क्षेत्र का मान ज्ञात कर लिया है। विद्युत क्षेत्र का मान जो है इसकी सहायता लेते हुए सबसे पहले हम बल और निकाल लेते हैं इसका। तो चालक के अंदर कितना बल लगेगा, तो इसको हम सोल्व करते हैं कि जो आपका चालक है वो चालक कितना बल अनुभव करेगा। तो जो इलेक्ट्रॉन है चालक में प्रत्येक मुक्त इलेक्ट्रॉन पर स्थित है, जो क्षेत्र में स्थित है, मुक्त इलेक्ट्रॉनों पर लगने वाला विद्युत बल, कौन सा बल लगता है? विद्युत बल। भाई जब इलेक्ट्रॉन है बैटरी से जुड़े हैं तो आवेशों पर एक ही बल लगता है, उस बल को बोलते हैं विद्युत बल। और विद्युत बल का मान आपके पास लिख रखा है F is equal to minus का ई ई। मैं बता दूं आपको ये कहाँ से आया। देखिए प्यारे विद्यार्थियों, F is equal to होता है Q E, F is equal to क्या होता है? क्यू ई। और Q is equal to आप जानते हैं प्लस माइनस एन ई। और एक इलेक्ट्रॉन के लिए कैलकुलेट कर रहे हैं तो Q is equal to आ जाएगा माइनस का ई, क्योंकि इलेक्ट्रॉन के लिए माइनस। तो Q का ये जो मान है ये अगर यहाँ रख देंगे Q का मान माइनस ई, तो आ जाएगा F is equal to ये वाला फॉर्मूला माइनस का ई ई। ठीक है, बल आ गया। बल के सूत्र से हम जो आपका इलेक्ट्रॉन है उसका त्वरण ज्ञात करते हैं। तो देखो त्वरण न्यूटन के द्वितीय नियम से त्वरण ज्ञात करेंगे। यदि m द्रव्यमान है इलेक्ट्रॉन का तो त्वरण न्यूटन के द्वितीय नियम से, न्यूटन का द्वितीय नियम क्या है बेटा? F is equal to M A. तो A क्या आ जाएगा? A is equal to F by M। और उसी से हमने A का फॉर्मूला लिखा। ध्यान दें तो यहाँ F का जो मान है वो यहाँ है, इससे F का मान यहाँ रखेंगे तो हमारे पास आ जाएगा माइनस का ई ई बाय एम। इस तरह से हम त्वरण का मान ज्ञात कर सकते हैं। त्वरण आ गया हमारे पास, बल आ गया, विद्युत बल। नेक्स्ट हम गति के प्रथम समीकरण से इसका उपयोग करेंगे। गति के प्रथम समीकरण का उपयोग करके इसको सोल्व करते हैं बेटा। गति का प्रथम समीकरण है v is equal to U plus A T. प्यारे विद्यार्थियों, यहाँ पर v जो है सामान्य वेग है, उसको हम v d लिख देंगे।
वीडी का मतलब अपवाह चाल, जिसको Drift वेलोसिटी बोलते हैं। यू प्रारंभिक वेग है और चालक में प्रारंभिक वेग यादृच्छिक गति के कारण कितना रहता है? जीरो, यानी कि औसत वेग जीरो है। ए है त्वरण है जिसका मान हमने ज्ञात कर लिया है, वो था माइनस का ई ई बाई एम। और जो आपके पास समय है टी, इसको लिख देते हैं टो। टी को क्या लिख देते हैं? टो। टो क्या है? रिलैक्सेशन टाइम या विश्रांति काल। और इस प्रकार से हम इस गति के प्रथम समीकरण को लिख सकते हैं V D is equal to zero, U का मान जीरो प्लस माइनस का E E by M into tau. Next आपके पास आ जाएगा, जीरो को हटा देंगे तो V D is equal to minus का E E by M into tau. ये आ गया आपके पास फाइनल फॉर्मूला किसका? अपवाह चाल का। इस चाल से इलेक्ट्रॉन धातु में गति करेगा। जब इलेक्ट्रॉन इस चाल से गति करेगा तो विद्युत धारा का प्रवाह करेगा। ठीक है, आज का जो हमारा टॉपिक है आशा करता हूँ आपके समझ में आ गया होगा। Thank you so much, बहुत बहुत धन्यवाद।